स्वागत है आपको एक बार फिर से मेरे YouTube channel पर। तो आज क्लास 11 के भौतिक विज्ञान अभ्यास पाँच में आज हम लोग पढ़ेंगे जड़त्व किसे कहते हैं, जड़त्व कितने प्रकार के होते हैं, आज इस वीडियो में बताया जाएगा और आप सभी विद्यार्थी से अच्छे से समझिएगा। जहां आपको समझ में नहीं आएगा वहां तुरंत आप सभी विद्यार्थी कमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ जड़त्व का मतलब यह होता है कि यदि कोई वस्तु जो है जैसे विराम अवस्था में है, जैसे यह किस अवस्था में है, विराम अवस्था में है, तो यह विराम अवस्था में ही रहेगी। यह तब तक रहेगी जब तक उस पर बाह्य बल न लगाया जाए। जैसे बाह्य बल जब लगाएंगे तो यह किस अवस्था में आ जाएगा, गति अवस्था में आ जाता है। तो जड़त्व का मतलब यदि विराम है तो विराम में रहेगी, गति अवस्था में है तो गति अवस्था में रहेगी। तो लिखेंगे जब कोई वस्तु जो है विराम अवस्था में है तो विराम अवस्था में रहेगी, यदि कोई वस्तु गति अवस्था में है तो गति अवस्था में रहेगी। यह तब तक रहेगी जब तक उस पर क्या हो, बाह्य बल न लगे। उसे क्या कहते हैं, जड़त्व कहते हैं। कितना आसान परिभाषा है। तो जड़त्व की परिभाषा आप सभी विद्यार्थी जरूर नोट कीजिए, दो बार पढ़िए, आपको परिभाषा क्या हो जाएगा, याद हो जाएगा। बस जानिए कि जड़त्व में क्या विराम है, विराम में रहेगी, गति है तो गति में रहेगी। यह तब तक रहेगी जब तक कोई बाह्य बल न लगे। उसी को क्या कहते हैं, जड़त्व कहते हैं। तो जड़त्व कितने प्रकार के होते हैं, अब जड़त्व के प्रकार के बारे में समझेंगे। तो अब यहाँ हेडिंग लिखेंगे जड़त्व के प्रकार। जड़त्व कितने प्रकार के होते हैं, तो जड़त्व जो है तीन प्रकार के होते हैं। पहला का नाम क्या है, विराम का जड़त्व, दूसरा का नाम है गति का जड़त्व और तीसरा का नाम है दिशा का जड़त्व। तो जड़त्व कितने प्रकार के हो गए, तीन प्रकार, विराम का जड़त्व, गति का जड़त्व और दिशा का जड़त्व। तो अब हम लोग पढ़ेंगे विराम का जड़त्व क्या है और गति का जड़त्व क्या है और दिशा का जड़त्व क्या है। तो अब पहला हेडिंग नोट करेंगे विराम का जड़त्व। तो यहाँ नोट कर लेंगे अब विराम का जड़त्व। अब इसका परिभाषा कैसे बनाना है आपको सिखाना है, कैसे इसको परिभाषा को बनाएंगे। तो बहुत आसान है। विराम का जड़त्व का मतलब होता है यदि कोई वस्तु विराम अवस्था में है तो विराम अवस्था में रहेगी। ध्यान दीजिए, यदि कोई वस्तु किस अवस्था में, विराम अवस्था में है तो विराम अवस्था में रहेगी। यह तब तक रहेगी जब तक उस पर बाह्य बल न लगे। उसी को क्या कहते हैं, विराम का जड़त्व कहते हैं। मतलब विराम जब कहेगा तो कहेंगे जब कोई वस्तु विराम है तो विराम में रहेगी। अगर यहाँ गति का जड़त्व आ गया तो कहेंगे जब कोई वस्तु गति अवस्था में है तो गति अवस्था में रहेगी।
यह तब तक रहेगी जब तक कोई बाह्य बल न लगे। तो बस थोड़ा सा नाम से ही परिभाषा आप बना सकते हैं। तो यहाँ परिभाषा लिख लेंगे, जब कोई जब कोई वस्तु, जब कोई कोई वस्तु, जब कोई वस्तु किस अवस्था में हो, जब कोई वस्तु विराम अवस्था में हो, जब कोई वस्तु विराम अवस्था में हो, विराम अवस्था में है तो है तो विराम अवस्था में रहेगी। विराम अवस्था में है तो क्या किस अवस्था में रहेगी? विराम अवस्था में रहेगी में रहेगी रहेगी। यह यह लिखेंगे, यह तब तक रहेगी, यह तब तक रहेगी, यह तब तक रहेगी रहेगी जब तक जब तक उस पर उस पर बाह्य बल न लगे, बाह्य बल बाह्य बल न लगे न लगे। इस प्रकार के जड़त्व को, इस प्रकार के जड़त्व को, इस प्रकार के जड़त्व को क्या कहते हैं? विराम का जड़त्व कहते हैं, विराम का जड़त्व कहते हैं। तो इसे दो बार पढ़िएगा तो परिभाषा क्या हो जाएगा? याद हो जाएगा, कहते हैं। तो लिखेंगे क्या, कैसे इसकी परिभाषा लिखेंगे? जब कोई वस्तु विराम अवस्था में है तो विराम अवस्था में रहेगी, यह तब तक रहेगी जब तक उस पर बाह्य बल न लगे। इस प्रकार के जड़त्व को विराम का जड़त्व कहते हैं। तो विराम का जड़त्व जो है समझ में आ गया होगा। अब हम लोग पढ़ेंगे गति का जड़त्व। गति का जड़त्व क्या है? गति का जड़त्व। अब यहाँ परिभाषा जो है खुद आप बना सकते हैं, थोड़ा सा आप लोग ध्यान दीजिएगा, परिभाषा क्या हो जाएगा, बन जाएगा। अब यहाँ गति है तो कहेंगे जब कोई वस्तु गति अवस्था में है तो गति अवस्था में रहेगी, यह तब तक रहेगी जब तक उस पर बाह्य बल न लगे। इस प्रकार के जड़त्व को क्या कहते हैं? गति का जड़त्व कहते हैं। तो अब यहाँ लिखेंगे, जैसे यहाँ विराम है तो इस विराम को हटा दीजिए और वहाँ पे क्या लिख दीजिए, गति अवस्था लिख दीजिए, परिभाषा जो है बन जाएगा। तो अब यहाँ परिभाषा लिखेंगे, जब कोई वस्तु, जब कोई वस्तु विराम अवस्था में है, किस अवस्था में? विराम अवस्था में है। जब कोई वस्तु, यहाँ विराम नहीं लिखेंगे, गति अवस्था लिखेंगे। क्या लिखेंगे? गति अवस्था में है। जब कोई वस्तु गति अवस्था में है, गति अवस्था में है, गति अवस्था में है तो गति अवस्था में रहेगी, गति अवस्था में रहेगी, गति अवस्था में रहेगी। यह कब तक रहेगी? तो लिखेंगे यहाँ पे यह गति अवस्था में है तो गति अवस्था में रहेगी, रहेगी। यह तब तक रहेगी, यह तब तक रहेगी, तक रहेगी, रहेगी जब तक, जब तक उस पर, उस पर, पर बाह्य बल, उस पर क्या लगे? बाह्य बल न लगे, न लगे, लगे। इस प्रकार के, इस प्रकार के जड़त्व को, के जड़त्व को, प्रकार के जड़त्व को क्या कहते हैं? को विगति का जड़त्व कहते हैं, गति का जड़त्व कहते हैं, जड़त्व कहते हैं। कितना आसान है, बस थोड़ा सा आपको ध्यान देना था। परिभाषा क्या हो जाएगा? बन जाएगा। अगर आपको विराम का जड़त्व परिभाषा याद हो गया तो गति का जड़त्व जो है परिभाषा आपको क्या हो जाएगा? याद हो जाएगा। अब हम लोग पढ़ेंगे दिशा का जड़त्व। दिशा का जड़त्व क्या है? दिशा का जड़त्व। अब यहाँ लिखेंगे दिशा का जड़त्व। दिशा का जड़त्व मतलब जब कोई वस्तु एक ही दिशा में चल रही है तो वह एक ही दिशा में चलेगी। यह तब तक चलेगी जब तक उस पर क्या हो जाए, बाह्य बल न लगे। जैसे आप लोग साइकिल चला रहे हैं तो साइकिल जब तक चलाते रहेंगे एक ही दिशा में चलेंगे, और जब अपने जो है क्या है हैंडल पर थोड़ा सा जब बल लगाएंगे, थोड़ा सा बल लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, दिशा क्या हो जाएगा, बदल जाता है। मतलब जब कोई वस्तु एक ही दिशा में चल रहा है तो वह एक ही दिशा में चलेगा, यह तब तक चलेगा जब तक उस पर क्या हो, बाह्य बल न लगे। तो इस प्रकार के जड़त्व को क्या कहेंगे, दिशा का जड़त्व कहते हैं। तो यहाँ लिखेंगे जब कोई वस्तु, जब कोई वस्तु कोई वस्तु एक ही दिशा में, क्या कहें, जब कोई वस्तु एक ही दिशा में, एक ही दिशा में चल रहा है, एक ही दिशा में क्या हो रहा है, चल रहा है, चल रहा है, रहा है, तो एक ही दिशा में चलेगा, एक ही दिशा में चलेगा, एक ही दिशा में चलेगा, में चलेगा, चलेगा। यह तब तक चलेगा, यह तब तक चलेगा, चलेगा जब तक, जब तक उस पर, उस पर बाह्य बल न लगे, उस पर बाह्य बल न लगे, बाह्य बल न लगे। इस प्रकार के जड़त्व को क्या लिखेंगे, इस प्रकार के जड़त्व को, इस प्रकार के जड़त्व को क्या कहते हैं, दिशा का जड़त्व कहते हैं, दिशा का जड़त्व कहते हैं, जड़त्व कहते हैं। इसे अपने कॉपी में जरूर नोट कीजिए, जिससे आपका एक नोट्स भी बनता रहेगा। तो क्या कहेंगे, जब कोई वस्तु एक ही दिशा में चल रहा है तो एक ही दिशा में चलेगा, यह तब तक चलेगा जब तक उस पर बाह्य बल न लगे। इस प्रकार के जड़त्व को क्या कहते हैं, दिशा का जड़त्व कहते हैं। अब हम लोग पढ़ेंगे न्यूटन के गति विषयक नियम। न्यूटन के गति विषयक नियम कितने हैं, अब इनके बारे में भी पढ़ लेंगे। तो यहाँ लिखेंगे न्यूटन, न्यूटन के गति विषयक, न्यूटन के क्या लिखेंगे, गति विषयक, गति विषयक नियम। तो न्यूटन के गति विषयक मतलब गति के नियम पे जो है कितने नियम बना है, तो न्यूटन के गति विषयक नियम जो हैं तीन प्रकार के होते हैं। तो यहाँ नीचे लिखेंगे अब न्यूटन के, न्यूटन के, के गति विषयक, न्यूटन के गति विषयक, गति विषयक, गति विषयक नियम, नियम तीन प्रकार का होता है। कितने प्रकार का नियम? तीन प्रकार का होता है, तीन प्रकार का होता है, का होता है।
तो न्यूटन के गति विषयक कितने नियम हैं? तीन नियम है। पहला का नाम जानेंगे, पहला का नाम क्या है, दूसरा नाम क्या है और तीसरा का नाम क्या है। तो पहला का नाम है न्यूटन के न्यूटन के गति विषयक गति विषयक प्रथम नियम, न्यूटन के गति विषयक प्रथम नियम प्रथम नियम। अब हम लोग पढ़ेंगे न्यूटन के न्यूटन के गति विषयक गति विषयक द्वितीय नियम द्वितीय नियम। और तीसरा है न्यूटन के न्यूटन के गति विषयक गति विषयक तृतीय नियम तृतीय नियम। तो ये क्या बना? न्यूटन के गति विषयक कितने नियम थे? तो न्यूटन के गति विषयक नियम जो है तीन है। न्यूटन के गति विषयक प्रथम नियम, न्यूटन के गति विषयक द्वितीय नियम और न्यूटन के गति विषयक तृतीय नियम। तो आज का पढ़ाई जो है कैसा था आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। यदि चैनल पर पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब और घंटी दबाना मत भूलिए, क्योंकि यह लाइव क्लास आपके लिए ही चलाया जा रहा है। तो आज जो हम लोग पढ़े न्यूटन का जो है गति विषयक नियम पढ़े और जो है जड़त्व किसे कहते हैं और जड़त्व कितने प्रकार के होते हैं। तो।